द्वितीय Kabir ki saakhi, प्रेम ढूंढत मैं फिरूं, प्रेमी मिले ना कोई। प्रेमी कौ प्रेमी मिले, सब विष अमृत हुई। इन पंक्तियों में कबीरदास जी ने संसार में सच्चे भक्तों की कमी के बारे में बताया। जो व्यक्ति प्रभु की सच्ची भक्ति करता है वह कभी भी दूसरे मनुष्य को, उसकी जाति को, उसके धर्म को या उसके काम को नीचा नहीं समझता है, यह उन्होंने बताया। और सभी मनुष्यों को समान भावना से देखेगा। जो मनुष्य प्रभु को प्यार करेगा तो वह सभी मनुष्यों को एक ही दृष्टि से देखेगा और हर मनुष्य से एक समान प्यार करेगा। कवि कहता है कि जब दो सच्चे प्रभु के भक्त आपस में मिलते हैं तो उनके बीच में ना कोई भेदभाव रहता है, ऊंच नीच भी नहीं रहती है और क्लेश, विष जैसी बुरी भावनाएं भी उनके भीतर नहीं होती हैं। जब दो सच्चे ईश्वर के भक्त मिल जाते हैं तो नीची जाति, दूसरे धर्म का व्यक्ति या अछूत व्यक्ति भी प्रेम का पात्र बन जाता है और सारा पाप जो है वो पुण्य में बदल जाता है। लेकिन आज की दुनिया में दो सच्चे भक्तों का मिलन होना बहुत ही दुर्लभ है, यह कबीर जी कहते हैं। लेकिन अगर ऐसा मिलन हो जाता है तो वह मिल करके सब ऊंच नीच भेदभाव भुला देते हैं। यही इन पंक्तियों में कबीर जी ने बताया है।